न्यूस क्लिक देख रहे हैं सभी दर्शकों का स्वागत है आज हमारे साथ गोवा फांडेशन के शोध निदेशक राहूल बसूजी मौदूद हैं आप जानते हैं गोवा में चुनाओं हैं और बहुत सारी चर्चाएं चुनाओं के बारे में हो रही हैं ज्यादा दर लोग टूरिजम तक ही सिमित करके देखते हैं जबकि एक गोवा का बहुत ही महतोकूर इंशु है खनन का तो हमने सोचा इके है यह कितना महत्वकून है गोवा के लिए और यह क्या चुनावी चर्चाओं का हिस्सा बन पा रहा है नहीं बन पा रहा है इन सब पर बादचीत करने के लिए राहूल बसूजी से हमने आग्रे किया और आज वो हमारे साथ है तो सबसे पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है थ जादा तक जो लोग है वो सोचे की टूरिजम ही है इदर तो बीच है और लेकिन बात होती तो जार्खा एंड शार्थिसगा इनके बात होती तो गोवा क्या प्रोफाइल था थे गोवा में खनीज और चनन बोद मेटवकून होता था क्योंकि जब भारत का इंड़गेंडन गोवा पर तो गोवा उस समय वर्ड वार टू के बाद खनीज को खनन करके जपान पर बेच लेते और वैसे गोवा की चल जाता उस समय बहुत सारे लोग वह खनन में लगे हुए थे क्योंकि वह मज़दूरी जैसा था उस समय मिशीन ट्राक पर से कुछ नहीं था उसके बा जब खनन बर रहा है लेकिन मेकनाइजेशन से लोग कम हो रहा है जितने लोग उसमें जूरा हुआ है जब माइनिंग पहली बार पूरा-पूरी बंद हुआ था 2012 में उस समय पिछले 10 साल आप देखेंगे तो गोवा का सिफ एक या दो साल GDP में 20% हुआ था गवर्मेंट का जितना वो जो revenue कहता है वो भी एक है दो साल में 10% से जादा हुआ है जादा तर कुछ इतना important नहीं है जैसे लोग कहते हैं काफी लोग लेकिन जूरा हुआ था थोड़ा सा employees थे जो काम कर रहे थे कंपनियों में लेकिन जादा तर वो transportation में ट्रक के मालिक और कुछ-कुछ ल जाद लिए तो तुर तीसरी बात जब हम लोग गोवाँ के बारे में सोचते हैं हम लोग सोचते हैं कि वह समुंदर घरिया चव पार्टी लेकिन यदि गोवाँ में आप सोचेंगे तो तीन भाग में सोचें पहली है समुंदर के साई एक्तम अंदर है वेस्टर घाट तो जमीन के तरीके से देखे तो पूरा भारत में राज्यों में सबसे जादा अपना जगा चाहिए आठ परसंट तक चाहिए तो यह कितनी माइंग सोचेंगी गोवाँ में सबसे जब बंद हुआ था सो के नजदेगे किसी के पास एकडम काउंट नहीं है मोटा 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 सो के नजदेगे तो यह बंद क्यों हुआ तो 2012 में 2010 के आसपांस केंद्य सरकार ने एक शा कमिशिन कमिशनर एंक्वायरी दलवाया था और फिर सिप्टेंबर 2012 में उनका उस कमिटी का रेपोर्ट गोवा के रेपोर्ट पार्लेमेंट में दिलवाया और पूरा पब्लिक हो गया और शाह कमिशनर में बहुत कुछ लिखा था एक तो लिखा था कि जितने भी कानून है सब सब फ्लाउट हो रहा है जितने भी लीज है सब एक या दूसरा कानून को वायलेट कर रहा है यह सब हो सकते हैं सिर्फ यदि जो खन्नक करते हैं वो ठेकेदार अपना पॉलिटेशन अपना ब्यूरोक्राइट सब एक मिल करके यह दिख सकते हैं और एक नंबर बताया था कि जो वो लीज के बाहर जो खन्नन हो रहा था उसका एक एस्टमेट बनवाया था कि 35,000 क्रोर सिर्फ वो लीज के बाहर लीज के बाहर अवैद खन्नन लेकिन इस तरह की का अवैद खन्नन की बीज के बाहर बाहर 35,000 क्रोर यह सोचना है कि गुआ का अबादी सिर्फ 15,000 क्रोर का मतलब हर आदमी और बच्चे के लिए 2,000,000 से ज्यादा अवैद खन्नन हो गया था और हमारा संविदार में यह कहता है कि खनीच और सामुदाएक संपता है लेकिन वो राज्य सरकार का संपती ने है वो सिर्फ न्यासी है लोगों और आगे वाले पीरियों के लिए तो यह जो 35,000 की बात हुई है यह हमारा पुरा सबक्या नुकसान 2,00,000 कैसे नुकसान बन गए और उनके जो सब उनसे जो पैसा मिल रहा है वो भी अमीर बन गए तो जो कह रहा है पॉलिटिशन और ब्योर्रोक्राइट भी जुरे हुए थे यह अवेत खंदन में वो क्यों जुरे हुए तो यह हो रहा था कि हमारा यह सामुदाएक जैदार उसको बूटा जा र है यह कैसे चलेगा जी बिलकुल अचा एक बात और बताईए कि 2012 में के से बंद हुआ है श्या कमिशन की रिपोर्ट आई श्याद आपने भी कोड में याची का दायर किखने है गोवा फांडेशन ने भी यह पहली तो मनुवर पारिकर चीफ मिनिस्टर ने माइनिंग को प्रधान मंत्री निरेंद्र मोधी भी जवाय थे उन्होंने कहा था कि मुझे सब पता है खनन का क्या मुद्धा है मैंने यहां से लोगों को बुलाया है सब चीजे पड़ी है इसके बारे में हम शुरू करेंगे अभी लेकिन आप पता रहें कि मनुवर पारिकर रोते तो मुझे यह बताईए कि जो यह खनन का मुद्धा है इसमें बीजेपी कॉंग्रेस दो प्रमुक पार्टिया है उनकी क्या भूमी का रहे हैं तो यह थोड़ा वह कोर्ट केस में के बारे में थोड़ा बताना बढ़ेंगा तो सुप्रीम कोड ने 2014 में जज्ज्मेंट निकला ह और उसमें यह कहा कि 2007 से 2012 तक जितने भी खनन हो रहा था गोवा में 100% अवेद पूरे के पूरी अवेद खनन मतलब सारे चार साल के अवेद खनन इसका दो चीज निकला आता है पहली चीज जब वह यह खनीज समुदा एक संपत्ति है जब अवेद खनन हो रहा है इसका बहुत सरे पैसा वापैसा अंवे और आगे कि सांवे जिसने कि लूटा इसको चोट खनन करने के देने के लिए सवाल ही उटता है उसको कि एककन सरफरी हो इंटार्य तरिको के से चाले चूरी कीया है apolog brings बैं कोई नहीं है स्टेट गोवर्रियंत मेरों पुरा नइँ तरीके से चालू कर साथ है सुप्रीम कोट ने ये कहा कि राज्य सरकार को कि अब से तुम फ्रेश लीज नया लीज दिलवाओ और केंज्य सरकार को बलवा नया अब कानून में नया लीज देना पड़ेगा अभी कानून में नया लीज केसे दे सकते हैं दू उपाय है एक अविधु कामज Strategy को दे लौ तुम उप्शन करो कि का ओप्राइब मनोहर पारी करका दो तो उन्होंने रिणीव तो उसका औक्षन नहीं वगऊ हूँ और उसका प्रम कोर में इождения कर दिया क्योंकि कहा था कि नाया लेस दो रिणीव कर रो में जिसको कियाा उस के को के संहosाए कर बहुत नियुका अभी एक प्रिटिकली में यह शुक्य कि 정도 साथ 2000 से हम लोग ने 2014 वो जज्जमिन के बाद ही लिखा था कि तुम ऐसा करके नया करके सिस्टेम बनवाओ और यह भी मालूम परा कि यदि हम लीगल सिस्टेम में देखेंगे यदि खनल अब यदि हमारा धन सोचते हैं तो हमारा धन का वैल्यू क्या है हम जितने पर बेच सकते हैं ल वो तो उसका वैल्यू हो गया स्टेट गर्मेंट को कितना मिल रहा है हमने कालकुलेशन किया आठ साल में 2004-2022 अठासी हजार करोर का खनीज निकाला दिया उसमें पूरा पैसा जो लगाया हुआ जितना भी एक्सपेंस और प्रॉपिट च्छतिस हगार मतलब खन्रन का मुल उस आठ साल में राज्य सरकार को सिर्फ दो हजार चार्शु कुरोर मिला उससे भी का मतलब 100 रुप्या का माल वह बावन हजार पाच रुप्या भी नहीं मिल रहा है अभी उसी सिस्टेम में मनोर पारेकर ने रिन्यू किया हमारा काल्पिलेशन है कि वह जो अवेद खनन के रहे वह जो रिकावरी वह भी नहीं मिला और फिर वह रिन्यू भी कर दिया उस में नुकसान हो गया एक हजार वन फॉटीफोः थाउजन करोर एक एक लाग चावालिस हजार करोर का नुकसा और यह सारा का सारा है कि का निज जो सिधा लोगों के खनीज की लोगों के चावधार जजमिन्ट और रिन्यूल के पहले 40 MLA पूरे के पूरे सब MLA ने स्टेट कवर असेंबली में रेजिशन पास किया कि रिन्यूल किया जाए 2018 में जब फिर वापिस बंग किया चालिस का चालिस MLA ने रेजिलिशन पास किया कि केंद्य सरकार और पार्लियमेंट कानूं को बंगा कि हम लोग वापिस अपनी दोस्त को रिन्यूल दे सकते हैं तो यह आप कहते हैं कि कॉंग्रेस या बीजेपी कौन है दोनों मतलब पू जो उसमें आपके निर्दली एक बाहक भी आगा है वो भी आई है सब किसाब इसमें संधित है जी इसमें अभी जी तुब चर्चा आइसके बारे में कुछ और ही थी और थोड़ा बदा भी तो देखा कि जो मानिंग कंपनी जाए उन्होंने बहुत ज्यादा पैसा यहां प एक चीज़ हमको बताना चाहिए कि जब गवा का लिबरेशन हुआ इंडिया के साथ जूर गया था उस समय जो गवा के खनन करते थे वो इंडिया के सबसे बड़ा इंकम पैक्स बड़ा थे इतना उस समय में इतना में थे उसने सब का न्यूस पेपर यह बहुत कुछ है ले इस बड़ा था कि कॉंग्रेस और बीजेपी फॉरइन कंपनियों से पैसा ले रहा और यह एफसी आरे का वाइलेशन है उनका वह पुलिटिकल पार्टी का कैंसलेशन होने वाला था किस कंपनी वह पुलिटिकल कांट्रिबूशन किया था दो कंपनी के नाम वह दिली सेशा को और स्टर्लाइट इंडिया दोनों भी विदानता बन गया मतलब बहुत है इसमें पैसा बहुत है और बहुत गहरे दंग्स तक पॉलिटिक्स को प्रवावित कर सकते हैं चोटा सा प्रदेश है और खनी जितना है यह तो लोग को किसी को पता ही नहीं है लोग आते ह जतना है विडाय के गिगा आते हैं रहीं होती हम ओपे और रहीं मतलब थे यह जाना होता है और में इसमनी विदैडियों भी आता है कि जहांन होता है तो वह समुधाय directly आते है रहा प्रदोंbuild उडेनि मतलब दड़्या को श्रयवा सरिश प्रोश यह यह तो बहुत सारे तरह के आसर हुआ है 2012 के समय हमने 27 स्टाइफिक स्टडी भी सुप्रीम कोड में जालिक किया ता कि कितने कितने तरफ का इंवायरमेंट का प्रॉब्लम है बहुत जादा तर यह एक हेल्ट का प्रॉब्लम है क्योंकि बहुत ड़स्ट उटता है और आप तो यह भी देखा था कि क्योंकि जब खनन होता है तो ट्रांसपोर्ट भी होता है तो बहुत ज्यादा ट्रॉब्लम गुजरते हैं और के बाद उगटनाएं भी हो जाती है और यह जब ड़स्ट जो निकलता है बारिश के समय वह तोड़ा स्लाइम बन जाता है चलने के सब्सक्राइब होता है आपको याद होगा दो तीन साल पेले ब्रेजिल में डैम माइनिंग का एक डैम तूट गया और चार सो किलोमेटर का नदी एकदम नुकसान हो गया था वो भी यहाँ पर तीन-चार साल में एक फेलियर होता है कुछ लोग मरते हैं फसल निकल जाता है तो यय सब होता ही रहता है तो मैंनिंग से यहां कि साधन लोगों को क्या फैदा पार रहा है कि को यह कुछ रोजगार मिल रहा है तो क्यों अन कुछ क्छार्व रह से जड़ेकिस अधनक वह कर आ रह ही है तो क्यों मैंनिंग में क्या यह? जब गाउं में होता है तो कभी लोग इसके खिलाफ में हो जाते हैं तो मैंनिग लोग क्या करते हैं वो जाते है और उनका लोकल लीर के पास जाते है और आप ए ट्रुक खरीज लिजिए यदि ट्रुक आपको चलाने के लिए पर टन किलोमेटर के हिसाब से 3 रुपया लगते तो पूरा लोकल कम्यूनिटी जो खिलाफ होता है आदा माइनिंग कंपनी के साथ डिपेंडेंट हो जाते हैं उसके पानी उसका नमक खाना है तो पूरा कम्यूनिटी बोट सारी लोग आप जाएंगे और उनके खेत हैं उनके बास ट्रुक भी है वो एक तरफ से बुक रहा जादा तर ट्रुक है यहां बोने बाइने में तो प्रफ में घरत्राम काने दर्टो तो क्ःप्ट शो में जादा किता भी अन्यूनिट उनके, जो मतमें कातै वीड Самर रथ सरी माहीं तरफ इस नम scholars और बारिश पाने जातना मानी पानी जाता है, ब़ूनिट अज अक्छी या फिनांच या लो या वो सब चीज़ों में और काफी लोग ट्रुक की मालिक होते थे लोन लेके मालिक लेकि वो चलाते में इतने लोग जादे तर लोगो मालिक करके बनते थे और काफी पॉलिटेशन अभी माइनिंग में इस तर ही से इंवाइब तो उन ट्रकों का हुआ यह तो मैंनिंग ट्रक का मतला माइनिंग तुछ होता नहीं वह एक नॉमल ट्रक लेकिन बन हुई तो जाएद दो पर उनका भी कोई तो कुछ लोगो आप चेजिए देखते हैं कुछ लोग तुछ लोग तुछ दूसरे काम में चला है आप गोह में जाएंगे रास्ते बन है घर बन रहे जाएं तो तो लेना ही पड़ेगा तो कुछ लोग घुसमें लग गें कुछ लोग अपने ट्रक बेच दिया कुछ लोग चब मध्याप्रदेश कंटाटा का में और काफी लोग अपना बन करके रग दिया कि जब शुरू होगी जब शुरू होगी ने बोला है अब तो अब शुरू होने वाले तो ट्रक बंद करके रख लेकिन सवाल ये आप अपका पास ट्रक है लेकिन आपके घर के सामने जदी ट्रक का काम होना चाहिए तो और नहीं हो रहा है यदि आपका अपना दंदा बन कर देंगा ये कैसे हो तो एक और बात बताईए इससे क्या असर पड़ेगा, क्या इसके कुछ फायदे ही है लोगों के लिए या कुछ इन्वर्मेंट के साथ इसका किस तरह का रिलेशन्शिप है, अगर माईनिक शुरू हो कि है, जैसा अभी इलेक्शन में सब कहना है, तो इसमें एक important चीज हम बताना चाहते हैं कि हमारा ज खनीच हमारा सामुद्याइक संपत्ति है और राजय सरकार सिर्फ न्यासी है हमारे और आगे वाले पीड़ी, उनको तो सेलक्शन करना है उसको इन्हां तो अभी और अभी यह सोचे जब जब हम खनन कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हमारा धन बेंच रहे हैं पैसा के लिए तो नाशनल मेंट्री पालिसी यह भी कहते है कि राजय सरकार कोशिश करेगा कि वो घनीच का पूरा मुल्या लाएगा, मतलब 100 रुपया का मुल्या, 100 रुपया आना चाहिए, और कोशिश करेंगे वो लेकिन इक राजय सरकार करेंगे, तो हमारा कहना है, यह जदी हम इसको दन की तरफ से सोचते हैं हमारा जैदात की तरह और हम बेच रहे हमको तीन चीज करना चाहिए पहली चीज पूरा मुल्य लाना चाहिए दूसरी चीज वह बेच के जो पैसा मिलता है हमारे बच्चे और आगे वाले पीडियों के लिए रखना चाहिए हम लोग ज्यादा तर घ तो हमारा कहना था कि तुम के राज्य सरकार एक बड़ा mutual fund बनवा हो हमारे लोगों के लिए और आगे वाले पीडियों के लिए और तीसरी बार वो जो खनीचता वो हमारे था उसके बेच के हम लोग फंड बनवाया वो तो हमारे है और उसका जो लाम है हमारे है तो वो सबने वो नगों जैसे बाटोव जितने बही जोफ ऑपदा है वो उनकी ही संपदा है ऑदो मिलना चाहिए और शिर्फ ने क्योंकि हमको अभी मिलेगा वह जो फंड है वह एंडावमेंटrob है को ऑफच्चे भी मिलेंट और उनको रह सब को गद्चे पाधियों को हम हमारे हि माने वाली पीडी को भी इसको सुपूर्द करें एक दम और पूरा वालियो तो यह पेली चीज़ बाद दूसरी बात हमारा वह वह नुक्सान हुआ था और है तो हमारा कहने कि जब पचास मिलियन तन पे चल रहा था बहुत प्रॉब्लम आता सुप्रीम कोट में 20 मिलियन तन का का लगवाया दौसरी सोला सथरा में उस पे चला था उस समय भी बहुत दस प्लूशन एक सौंशी गाओं के बारे में पराहूंग वह वह था होंगे तो मोटो केस हाइक कोट चारीड राइट्स कोट शिर्योट्राइब्स कमेशिन सब नहीं कि अब जुछ सकते हैं अब पांच दस मिलियन तर्व पर चलो लेकिन इसमे प्रॉबलम क्या है नहीं हमारा खनीच्व है ही जब मिकालेंगे उसमें काम होगा लेकिन आप कहरें आप सोचेंगे कि पचास मिलियन टन के लोगों के जिन्दीश की जुरे हुए आप कह रहे है बाकी लोग क्या करेंगे तीसरी बात है कि साथ साल से जो खनन हो रहा था बहुत बुकसान हो था कुछ कुछ खनन वाइल लाइट साइंस्टी में चल रहा था उसको बंग किया गया वो जो खनीच के ऊपर जो माल होता था ओवर बर्दन वो छोड़ा चोटा पाहर बंगया है कि वह वेस्टं तुम लेकर जो खान कभी खुलेगा ने उसमें तो ऋंत प्रॉब्ल्म का निकल गया फिर दूसरी बात जो थोता है वहां से माल खेतों तो उसके बात नदी में गाला है। तो भो सब भी निकालों। नेशा में पोद्ध ऎकनार भी का सब्सक्रा को लिए मरकाया तो एसे करके रही है और गॉवा को यह नहीं को यह दियुक्तिध में एक honesty फोसे है। इसी पर मेरा गला सवाल थे को जशे जो वेस्ट अप इसकी कास्थी थी है और दूसरा जो वेस्टन घाट है तो इस तो हो तर चे बाइया बाइय डावर्सिटी का तो क्या उस पर कोई असर पड़ रहा है इसका इसका इंदम असर पड़ रहा है हम लग जब सुप्रीम कूर मे कि वेस्टेंगाट के होना नहीं चाहिए मैंने लेकिन गोवा गब्मेंट ने का कि इतने लोग माइनिंग से जुर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे तो सुप्रीम कोड ने का तो ठीक है चोटे दंग से शुरू कर सकते हैं चोटे तौर पर क्योंकि हम पूरी तरह से बंद न इंग को मिला था जैदार उनको उतना ही मिलेगा वो काम भी कहीं पर ग्याने क्योंकि जब निकाले महँं लोग खनी निकालेंगे जदी हम अंडर्ग्राउंन करेंगे तो जितना काम है प्रौंत तो हैं अपने बच्चे को वो काम ही इसे तो कोई नुक्सार नहीं हो सकते ल वही पुराना सिस्ट्म चाहिए है तो यह लोग कहें ठीक है लेकिन इस तरह से करो क्योंकि हमारा कुछ जिमीदाग है यह रिपूनसिबर भंध से होना जिए होना जिए है इसा नी कि खनन बंद कर दो खनन कर जकते हैं बट एक जबिदारी पूर नंग चाहर सकते हैं इसमेद तो मोटे मोटे तोर पर यह देखने को मलता है कि जसा कि मैं समझ भाए आपसे बात करके कि जो भी यहां की सर्कारी रही है तो वो इतरह से अपने कुछ निजी स्वार कहें या करप्शन कहें उससे ज्यादा ड्रीवन है माइनिंग को लेके बजा इसके कि इसको किस तरह से सब जो जो अब गध करनन किया है उनको यह दैकर ना है तो कोई ऐसा सीधे बात नहीं कह सकते हैं तो उनको क्या कह रहा है कि हमारा कहना है सब्सक्राइब करना है यदि ये राज्य सरकार अपना पारिवारन को ठीक करवाने के लिए वो काम शुरू कर देते हैं और वो रिजेक्ट दम को माइनिंग पिट भरवाते हैं तो वो लोग कह नहीं सकते हैं कि काम नहीं है तो एक तम हाथ पे बेटे हैं काम हो नहीं सकते जब तक है तो और लेकिन अभी अभी सब लोग बोल में यह तो आप एलेक्शन के बाहर दिया आएंगे तो फर दो तिन दिन में माइनिंग के बारे में लिखा जाता है क्योंकि यह पुरा एक पुरा पुरा करुप्शिन का सिस सकते जाइए जाधा चल रह एं लोग रोख रोखने की कोशिश कर रहा है एक तरफ बहुत सारी लोग है और एक तरफ बहुत सारे पासे तो इसमें हम चाह सकते हैं कि जो गोई की लिख निटिम है उसको माइनिंग जो है वो बहुत तक्ड़े ढंग से उसको प्रभावित कर शुक्ता नजाथा हूं हमने बोला था कि वह 52,000 क्रोर मतलब 50,000 क्रोर का नुकसान हुआ था उस आठ साल में गोआ राज्या शरकार का पूरा जो रेवनियू सब तरह का टायक्स हैं वह सेंटर से जो भी पैसा में थे 27,000 क्रोर मतलब हमारा नुकसान 50,000 क्रोर और सब तरह से जितना बिजाद सिर्फ सटाइब सब्सक्राइब पच्छाइब करोर में 31,000 करोर जो थेकिदार के पास गया थे 21,000 करोर गोगा का राजय सरकार का बजट उस आठ सालों में सटाइब सब्सक्राइब तोटल बजट उसके तो कही गुणा ज्यादा है तीसी बाले में देखिए हम लोग सुप्रीम कोट ने बोला सारे चाल साल का अवेद खन्रन मतलब वो और को खनीज को वापिस लाओ या उसका वाल्यू दे दो अभी वो खनीज तो चाइना में गया है तो उसका वाल्यू हमने कैल्गिलेट किया 55,000 क्योंकि जब कोई चोरी कर उसका खर्चा वाप निकाल ने सकते हैं तो पूरा वाल्यू हाज वो 65,000 क्रोड दो अजार बारा में गॉअ गवर्मेंट का बजट था 6,000 क्रोड इसका रिकावरी तस गुन पैसाट हजार करोड पैसाट हजार करोड तो यहां पर रिकावरी हुए है तक असी करोड हमारा हजार करोड से ज्यादा रिकावर को हुआ है लेकिन यहां पर हमारा पाउंडेश का भी शायद पांच प्याइल है दूसरे कुछ-कुछ यह तो पैसे हजार करोड एक अवेद के लिए है तिर उन हमने बताया था कि बहुत तरह का एल्ली गैलिटी था वो माइनिंग सिर्जाओ अःंड पर बहुत सरे और ढूसरो्व चीज वहारा चार और है how he कि रिकावर करो अपने दोस्ते कैसे रिकावर करें उनको को ही रहते हैं तो कुल मिला कि बात वहीं प्रयांगाती है यदि हम नया सिस्टेम नया पॉलिटेशन को नहीं चुनेंगे इस नहीं नहीं सिर्फ गुआ में नहीं पूरा भारत में चल रहा है कुछ नया सिस्टेम नया धन का पॉलिटेशन है और नया सिस्टेम भी बनवाना चाहिए क्योंकि हम लोग हम अपना जैदात को दिंगाल के बात रहें खच हो रहें और एकडम अन्याएं और लोगों कोसा थोड़ा दबाव भी बनाना चाहिए, सिस्टम भी चेंज करें, पॉलिसी पे भी थोड़ा धान दबाव भी बनाई, क्राकि जो हमारे विधान सबाल नेता है, यह जो दूसरे विभाग है, वो एक काम करें, उनकी अकाउंटबिलिटी को शायद थोड़ा फिक्स करने में लोगों को भी एक भूमिगा भानी के, जैसे गोवा फाउंडेशन ने बहुत अच्छे दंसे यहां कर रहा है आप लोग और बहुत अच्छे दंसे आपने पूरा इसको अर्टिकलेट किया इस मसले को इतने पुरा डेटा निखाला, कोर्ट में गए और यही वजह कि आज माइनिंग के बात होती है, गोवा के बारे में भी माइनिंग के लेके, तो अगर कोई ऐसी बात जो आपको लगता है कि माइनिंग से जोड़ी हुई है, बहुत इंपर्टेंट है गोवा के संदार में औ वो राज्य सरकर्व के साथ हैं, लेकिन हमारे जहिदाद हैं, लेकिन आप अपने दिल में देखें कि आपका खनीज, आप सोचते हैं कि आपके खनीज हैं आपके राज्य में, आप हर्याना से हैं, आपके खनीज वो नदियों से रेत निकाला जा रहा है, आप सोचते हैं कि शाहिद नहीं हम जो कह रहा है कि जब वो डिविटेंड आते हाथ में तब लोगों को पता चलेगा शहरों में कि जो खान और खन्नन चल रहा है कुछ जंगलों में या गाउं में या कहीं पर हम तो दिखने रहे हमारा दाइत्माय की सवाल पूछने का हो क्या है यह डिविडे रहत जब तक वो फंड रहे है को सब्सक्राइग को यह पूरा सिस्टम रहना परेगा क्योंकि यह ने रहता तो हम भारत को कम जोट करतें जुको हम लोग क्या कर देंप्ते चाइना को बेच रहे हैं वो लोग स्टील से वेपुक्तम बनवांसे लदाप में सेल सीन ग्राअ बाता जा एंग देश को तू यह कैसा चले रहा है मैंदत हो capital के तो अब जय वहाम है तो लोग पने कनेजन पर अपनी संपधा कर पर अपना दावत कई जा एक हमारा है यह उनी हमारा है और हम और उसका शंट्रक्षन करें और सवाल पूछें कि आप यह कैसे लूट कर रहे हैं उसमे सवाल पूछने शुरू करें पुछने शुरू करें और फिर भाईसा कहा गया माम नद F быстро को क्या विले जान है हमारा इतना नहीं है जोड़े जा आने वाली पीडिके बारे में सोची कि अगर हम निकाल लेंगे यहां से पूरा प्राइमेट चेंज का भी जो इशू आ रहा है तो वो सब खत्रे तो खेर हैं खर प्राहुल जी आपने बात की हमसे बहुत अच्छी जानकारी आपने थी हमारे दर्शक भी जो गोगा की चुनाओं को थोड़ा ही संदर्म में भी समझाने के लिए थैंक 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 यू